Radhe Radhe friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. देखिए आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी पोशाक बनाएंगे। आप देख सकते हो ये कितनी खूबसूरत लग रही है। इसकी चोली हमने थोड़ी सी हैवी बनाई है क्योंकि ड्रेस हमने सिंपल रखी थी, जो इसकी चोली है उसको हमने हैवी लुक दे दिया है। आप देख सकते हो इसका लुक कुछ ऐसे आएगा, ये बहुत सुंदर लग रहा है। इस मैंने हर नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए मेजरमेंट भी बताया है, साथ ही साथ मैंने बहुत सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आप वीडियो या फिर ड्रेस से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं या फिर कोई नॉलेज चाहते हैं तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. चलिए अब हम ये ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। बेस हमने पहले से बना रखा है। बेस बनाना मैंने पहले भी अपनी बहुत सारी वीडियोस में बताया है, तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हो। देखिए बेस में हमने नीचे की तरफ से बुकरम का यूज़ किया है और ऊपर की तरफ से हमने वाइट कलर का वेलवेट का फैब्रिक यूज़ किया है। अगर आपके पास वेलवेट का फैब्रिक नहीं हो तो आप शैंटून, तफेटा सिल्क या कोई भी कपड़ा यूज़ कर सकते हैं। अब ये जो हमने कमर की कटिंग की है, हमें यहाँ से यहाँ तक सीधे एक कट लगा लेना है। अब हमने देखिए सिल्वर कलर का ये टिश्यू रिबन ले लिया है। ये जो हमने बीच से कट लगाया है हमें इसको यहाँ पर रखना है इस तरीके से, और सिर्फ एक बार ऐसे फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगा लेनी है। इसी तरीके से हमें इसको यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक लगाना है। ये ड्रेस हम दो नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए बना रहे हैं, तो यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक का जो डायमीटर है वो हमने दो इंच रखा है। डायमीटर का मतलब होता है यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक की जो लंबाई होती है उसे हम डायमीटर बोलते हैं। तो दो नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए हमने आठ इंच का डायमीटर रखा है, तो तीन नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए हमें नौ इंच का डायमीटर रखना है। चार नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए हमें दस इंच का डायमीटर रखना है। इसी तरीके से जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर बढ़ता जाएगा हमें डायमीटर में एक एक इंच ऐड करते जाना है। और अगर हम छोटे लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो हमें डायमीटर में से एक एक इंच घटाते जाना है। यहाँ से मेज़र करते हुए यहाँ से यहाँ तक इसके कमर की जो टोटल लंबाई है वो हमने चार इंच रखी है। तो जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर बढ़ता जाएगा हमें कमर में से भी आधा आधा इंच ऐड करते जाना है। और अगर छोटे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बनाएंगे तो हमें कमर में से आधा आधा इंच घटाते जाना है। अब देखिए हमें वाइट कलर का नेट का फैब्रिक कट कर लेना है। यहाँ से यहाँ तक की जो हमारी चौड़ाई होगी, हमें नेट के फैब्रिक की चौड़ाई उतनी ही बड़ी रखनी है। जैसे यहाँ से यहाँ तक की जो हमारी चौड़ाई है वो साढ़े तीन इंच आई है, तो हमने नेट के फैब्रिक की जो कटिंग की है इसकी चौड़ाई भी हमने साढ़े तीन इंच रखी है। आप जितने भी नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बनाएंगे तो यहाँ से यहाँ तक मेज़र कर लीजिए, जितना भी मेज़रमेंट आएगा उतना ही चौड़ा हमें नेट का फैब्रिक भी कट करना है। और इसकी जो लंबाई है वो हमें डेढ़ मीटर यानी कि वन एंड हाफ मीटर रखनी है। तो ये जो हमने पीस कट किया है इसकी लंबाई हमने डेढ़ मीटर यानी कि वन एंड हाफ मीटर्स रखी है और इसकी चौड़ाई हमने साढ़े तीन इंच यानी कि थ्री एंड हाफ इंचेस रखी है।
क्योंकि इसकी चौड़ाई भी साढ़े तीन इंच ही है। अगर आपके पास डेढ़ मीटर लंबा कपड़ा नहीं हो तो आप कपड़े को पीसेस में कट करके जॉइंट भी कर सकते हैं। देखिए हमने भी इसको जॉइंट कर रखा है बीच में से। अब हमने वाइट कलर का ये शॉर्टन रिबन ले लिया है, पतला वाला। हमें नेट के फैब्रिक ये जो हमने कट किया था इस पर हमें नीचे की तरफ से एक लाइन ऐसे लगा लेनी है। हमने शॉर्टन रिबन लगाकर सिलाई लगा ली। इसके साथ ही साथ हमने दोनों कॉर्नर से ऐसे डबल फोल्ड करते हुए इस पर भी सिलाई लगा ली है। अब हमें देखिए इसको इस तरीके से रखना है और पतले पतले से पास पास में बिल्कुल प्लेट्स डालने हैं इस तरीके से। देखिए हम एक के ऊपर एक करते हुए ऐसे पास पास में प्लेट्स डालने हैं। ऐसे ही प्लेट्स डालते हुए हमें यहाँ ऊपर की तरफ से सिलाई लगा लेनी है। हमारी कमर की जो टोटल लंबाई थी वो चार इंच थी, तो यहाँ पर प्लेट्स डालते हुए हम जो सिलाई लगाएंगे इसकी भी लंबाई हमें चार इंच ही रखनी है। हमने चुनट डालते हुए देखिए इस पर सिलाई भी लगा ली है। अब हमें बेस लेना है। यहाँ से जो हमने ये कट लगाया था ना, हमें इसको यहाँ से रखना है इस तरीके से और कमर के चारों तरफ से लगाते हुए इसको सिलाई लगाकर यहाँ पर जॉइंट कर लेना है। हमने फिर से देखिए नेट का फैब्रिक कट कर लिया है। इसकी जो लंबाई है वो हमने डेढ़ मीटर ही रखी है, पर इसकी जो चौड़ाई है वो हमने दो इंच यानी कि टू इंचेस रखी है। इसके पहले जो हमने फैब्रिक कट किया था उसकी जो चौड़ाई थी वो हमने साढ़े तीन इंच रखी थी, तो हमें उसकी चौड़ाई से डेढ़ इंच कम करके इसकी चौड़ाई रखनी है। उसकी साढ़े तीन इंच थी तो इसकी हमने दो इंच रखी है। आप जितने भी नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो पहला वाला नेट का फैब्रिक आप जितने इंच का रखेंगे उसे डेढ़ इंच छोटा आपको दूसरा वाला नेट का फैब्रिक कट करना है। अब हमें इसमें भी नीचे की तरफ से ये वाइट कलर का शॉर्टन रिबन लगा लेना है पतला वाला, और इसके साथ ही साथ हमें इसमें भी प्लेट्स डाल लेनी है। अब हमें बेस ले लेना है और इसको देखिए ये जो हमारी कटिंग वाली साइड है ना, इसको भी हमें यहाँ से रखना है इस तरीके से और कमर के चारों तरफ से रखते हुए इसको जॉइंट कर लेना है। हमने देखिए दोनों पीसेस को जॉइंट कर लिया। अब हमने सिल्वर कलर के डोरी के दो पीसेस ले लिए हैं साथ साथ यानी सेवन इंचेस के। ये जो हमारी कटिंग वाली साइड है, एक पीस को हमें यहाँ पर रखना है इस तरीके से और इस पर सिलाई लगाकर इसको जॉइंट कर लेना है और दूसरे पीस को हमें इस तरफ से लगाकर इसमें जॉइंट कर लेना है। इसके साथ ही साथ देखिए हमने ये हाफ कटिंग मोती ले ली है। यहाँ पर कमर पे जो हमने सिलाई लगाई है इस पर हमें ये हाफ कटिंग मोती लगा लेनी है फैब्रिक ग्लू की हेल्प से, जिससे कि हमारी ड्रेस और भी खूबसूरत हो जाएगी और ये जो सिलाई हमने लगाई है ये भी ढक जाएगी। चोली बनाने के लिए हमने सबसे पहले बुकरम का एक पीस कट कर लिया है। उसके ऊपर हमने फैब्रिक ग्लू की हेल्प से वेलवेट का कपड़ा वाइट कलर का चिपका लिया है। इसकी जो लंबाई है वो हमने फोर इंच यानी कि चार इंच रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो हमने टू इंचेस यानी कि दो इंच रखी है। अब हमें इसको बीचों बीच से ऐसे फोल्ड कर लेना है। देखिए ये जो वेलवेट के कपड़े वाला साइड है इसको हमें अंदर की तरफ से रखना है ताकि जब हम इस पर निशान लगाएंगे तो चोली ख़राब नहीं होगी। इसको हम आप एक बार और ऐसे फोल्ड कर लेंगे। इधर की तरफ से हमारी फोल्डेड वाली साइड है और इधर की तरफ से हमारी ओपन वाली साइड है। तो जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ से हम नेक की कटिंग करेंगे। हमें वी शेप में नेक की कटिंग करनी है।
देखिए हमने नेक की कटिंग कर ली। अब यहाँ देखिए शोल्डर की तरफ से हमें कॉर्नर पर मार्किंग करनी है और यहाँ नीचे की तरफ से हमें हाफ इंचेस पर मार्किंग करनी है। अब हमें यहाँ से गोलाई देते हुए इस तरीके से शेप बना लेना है और यहाँ पर जो हमने मार्किंग की है इसको यहाँ पर ले आकर मिला लेना है। देखिए ये इस तरीके का शेप बन जाएगा। अब हम इसको इसी शेप में कट कर लेंगे। ओपन करने के बाद इसका शेप कुछ ऐसे आएगा। अब यहाँ गले से यहाँ तक सीधे हमें एक कट लगा लेना है। अब हमने देखिए सिल्वर कलर का टिश्यू रिबन ले लिया है। हमें इसको यहाँ पर रखना है इस तरीके से और एक बार फोल्ड करते हुए इसको यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक लगा लेना है। इसके साथ ही साथ हमने देखिए डोरी का एक पीस भी कट कर लिया है आठ इंच का। टिश्यू रिबन लगाने के बाद हमें इसको यहाँ पर रखना है इस तरीके से बीचों बीच में और एक बार ऐसे फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगाकर इसको जॉइंट कर लेना है। हमें ये चीज़ ध्यान रखनी है कि पहले हमें दोनों साइड से टिश्यू रिबन लगा लेना है, उसके बाद हम डोरी लगाएंगे। मैंने वेलवेट के कपड़े से चोली बनाई है तो इसीलिए मैं यहाँ गले पर और नीचे की तरफ से कोई लेस नहीं लगा रही हूँ, क्योंकि वेलवेट का कपड़ा निकलता नहीं है तो चोली ख़राब नहीं होगी। अगर आप किसी दूसरे कपड़े से चोली बना रहे हैं तो यहाँ से यहाँ तक चारों तरफ से कोई लेस या फिर कोई रिबन ज़रूर लगा लें। अब यहाँ पे देखिए हमें बॉक्सेस बना लेने हैं, तो पहले हम चौक से यहाँ पर ऐसे डिज़ाइन बना लेंगे जिससे कि हम इस पर आसानी से बना सकें। देखिए हमने इस तरीके से इस पर बॉक्सेस बना लिए हैं। अब हमने ये सिल्वर कलर का स्पार्कल ग्लिटर ले लिया है। ये जो हमने लाइंस बनाई है ना, इसके ऊपर हमें ग्लिटर लगा लेना है। हमने देखिए सिल्वर कलर के स्पार्कल से इस पर बॉक्सेस बना लिए हैं। अब हमें इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है क्योंकि ये अभी गीला है। अगर हम इसको टच करेंगे तो ये ख़राब हो जाएगा, इसीलिए पहले हमें इसको अच्छे से सूखने देना है। देखिए हमने ये छोटा वाला नग ले लिया है वाइट कलर का। ये जो हमने ब्लॉक्स बनाए हैं ना, तो हमें सारे ब्लॉक्स में एक एक नग लगा लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.